Basic English grammar में आज की क्लास में आप सीखने वाले हैं कि अंग्रेज़ी में प्रश्न कैसे पूछें। अंग्रेज़ी में प्रश्न पूछने के लिए आपके पास कौन-कौन से वर्ड्स होते हैं और किस तरीके से हम English में क्वेश्चंस को बनाएंगे, पढ़ेंगे और बोलेंगे। तो यहाँ पर सबसे पहले देखें कि जैसे ये wh family words जो होते हैं, इन्हीं की हेल्प से आप जो है अंग्रेज़ी के क्वेश्चंस बनाते हैं और बोलते हैं और अंग्रेज़ी में प्रश्नों को पूछा जाता है, English में बनाया जाता है, बोला जाता है। तो सबसे पहले हम इनका मीनिंग देख लेते हैं, हिंदी में क्या मीनिंग होता है। उसके बाद हम किस तरीके से प्रश्न पूछने के लिए जो हमारे सेंटेंसेस है, इंटरोगेटिव सेंटेंसेस को हम बनाएंगे इनकी हेल्प से। तो यहाँ पर सबसे पहले जैसे कि हु है, हु का हिंदी में मतलब होता है कौन। जब हमको सब्जेक्ट के बारे में, कर्ता के बारे में पता करना होता है तब हम हु का इस्तेमाल करते हैं। वाई का मतलब होता है क्यों। जब हमको रीज़न के बारे में, कारण के बारे में पता करना होता है तब हम वाई का यूज़ करते हैं। वैन का मतलब कब, यानी जब हमको समय के बारे में पता करना होता है। व्हाट का मीनिंग होता है क्या, जब हमको कोई इन्फॉर्मेशन लेनी होती है, कोई जानकारी लेनी होती है। वेयर का मतलब होता है कहाँ, जब प्लेस की, कोई जगह की बात की जाती है तब हम वेयर का यूज़ करते हैं। हाउ का मतलब कैसे, यानी किस तरह से या किस प्रकार से किसी काम को आपने किया, तो वो तरीका, वो वे, वो जानने के लिए हम यूज़ करते हैं हाउ का, यानी कि कैसे। हुज़ का मतलब होता है किसका, किसका, जब किस, अम, कोई भी चीज़ है, किस पर्सन की है और किसी थिंग की बात करते हैं, कोई चीज़ की बात करते हैं तो वो किसकी है, वो पर्सन भी हो सकता है, वो चीज़ भी हो सकती है। जैसे कि हुज़ के बाद उस चीज़ को हमको लिखना है, whose pen, whose bag, bag, whose bike, इस तरीके से। विच का मतलब होता है कौन सा, जब हम चॉइस की बात करते हैं और इसमें भी इंफॉर्मेशन की बात, जानकारी की बात की जाती है, जानकारी ली जाती है। कौन सा यानी कि कौन सा वाला कलर आपका पसंदीदा है, तो यहाँ पर चॉइस की बात कर रहे हैं तो विच का यूज़ करेंगे। हु का मतलब होता है किसे या किसको। जब हम यहाँ पर भी हम हमारे सामने जो है पर्सन आएगा, जब हम पर्सन की बात करेंगे, ठीक है, जब हम पर्सन की बात करेंगे। अब ये क्वेश्चंस जब बनाएंगे तो आपको क्लियर समझ में आ जाएगा कि किस तरीके से प्रश्न बनाया जा रहा है। फिर how many और how much, यहाँ पर दोनों का ही मतलब कितना, कितनी या कितने होता है हिंदी में, how much और how many का यहाँ पर फ़र्क है। दोनों का यूज़ क्वांटिटी के लिए किया जाता है, लेकिन जब बात काउंटेबल, काउंटेबल नाउन की आ जाएगी तो वहाँ पर how many का यूज़ करेंगे, अनकाउंटेबल नाउन की बात आ जाएगी how much का यूज़ करेंगे। जैसे कि हमने चीनी, शुगर की बात की तो यहाँ पर how many नहीं आएगा, how much आएगा। तो इस तरीके से जिनको गिना जा सकता है वहाँ पर how many, जिनको नहीं गिना जा सकता वहाँ पर how much. फिर how far यानी कि कितनी दूर, इसका हिंदी में अर्थ होता है कितनी दूर। जब डिस्टेंस की, जब दूरी की बात की जाएगी तो how far का यूज़ किया जाएगा। अब अब इन सभी वर्ड्स को लेकर, ये जो WH words है, इन सभी वर्ड्स को लेकर कुछ प्रश्न बना बनाऊंगी मैं, तो उनसे आपको हेल्प मिलेगी कि किस तरीके से आप क्वेश्चन को बना सकते हैं और जो फॉर्मूला है, जो नियम है इनको बनाने का, वो भी सीखेंगे। तो यहाँ पर देखें, सबसे पहले हु आ जाता है, इसको पढ़ेंगे who, W H O who. यहाँ पर जब कोई काम करने, जब कोई काम करता है उसका पता नहीं होता और उसका पता करने के लिए, ठीक है, काम को करने वाले का पता न हो, यानी सब्जेक्ट के बारे में जब हमको जानकारी लेनी है, कर्ता के बारे में, तो यहाँ पर हम हु का यूज़ करेंगे, हु का यूज़ करेंगे। यहाँ पर स्ट्रक्चर देखें, जब आप प्रेजेंट का सिंपल टेंस बनाते हैं, यानी कि प्रेजेंट सिंपल जो टेंस है उसमें जब आप पॉजिटिव सकारात्मक वाक्य का जब आप इंटरोगेटिव प्रश्नवाचक वाक्य बनाएंगे तो वहाँ पर ये वाला फॉर्मूला आपको यूज़ करना है, यानी कि हु के बाद में जो भी वर्ब आएगी उसमें एस या एस लगा देना है, फिर ऑब्जेक्ट। जैसे कि कौन लिखता है, कौन लिखता है, हु राइट्स, हु राइट्स. तो यहाँ पर हु के बारे में, हु के बाद में आपने राइट्स लिखा है, जो भी टेंस होगा उसके अनुसार आपको वर्ब को लिखना है। ये सिंपल प्रेजेंट टेंस है, तो यहाँ पर क्योंकि ता है, ती है से वाक्य की एंडिंग होती है, तो वो सिंपल प्रेजेंट टेंस है, तो हु के बाद में राइट्स वर्ब में एस या एस लगा दिया। यहाँ पर फिर है कौन बोलता है, हु स्पीक्स, बोलना यानी कि स्पीक, हु के बाद में स्पीक्स यानी वर्ब में एस या एस लगा देना है। अब कौन बोलता है, तो यहाँ पर हमारे सामने आंसर निकल कर आएगा, जो काम को करता है वो सब्जेक्ट हमारे सामने निकल कर आएगा। तो ये तो बात हो गई जो प्रेजेंट का सिंपल टेंस है ना, यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, उसमें ये वाला स्ट्रक्चर आपको फॉलो करना है। हु के बाद में वर्ब में एस या एस, फिर जो भी अदर वर्ड्स ऑब्जेक्ट हो जाएंगे वो ऐड कर देना है लास्ट में। फिर यहाँ पर जब आप पास्ट का सिंपल टेंस जो होता है, पास्ट सिंपल टेंस, वहाँ पर आपको क्या करना है, यानी कि सिंपल पास्ट या पास्ट इंडेफिनिट में वर्ब की सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर हु के बाद में वर्ब की सेकंड फॉर्म ही लिखनी है, फिर ऑब्जेक्ट लिखना है। अब यहाँ पर बात की जा रही है जब आप पॉजिटिव सेंटेंस बनाएंगे जहाँ पर नॉट का इस्तेमाल नहीं होगा। अगर आप नॉट का इस्तेमाल करते हैं तो इनकी जो हेल्पिंग वर्ब होगी, जैसे कि प्रेजेंट सिंपल की हेल्पिंग वर्ब कौन सी होती है, डू या डज होती है, और पास्ट सिंपल की कौन सी होती है, डिड होती है, उनका इस्तेमाल करेंगे। लेकिन जब आप पॉजिटिव सकारात्मक वाक्य बनाएंगे तो ये जो फॉर्मूला, ये जो नियम मैंने बताया है, ये जो स्ट्रक्चर मैंने बताया, उसी को ध्यान में रखकर जो है क्वेश्चंस आपको बनाने हैं और बोलने हैं। यहाँ पर देखें जैसे कि कौन आया, अब ये सिंपल पास्ट का सेंटेंस है, कौन आया, क्योंकि आ ई ए की मात्रा पर अगर वाक्य की एंडिंग हो जाती है, यहाँ पर आ की मात्रा पर है, या फिर लास्ट में आ ई ए के बाद में था थे थी भी आ सकता है।
तो कौन आया, यहाँ पर आप हेल्पिंग वर्ब है जैसे डिड है इसकी, तो who did come, इस तरीके से डिड का इस्तेमाल नहीं करेंगे, ये नेगेटिव सेंटेंस नहीं है, पॉजिटिव है, इसलिए यहाँ पर हम हु के बाद में वर्ब की सेकेंड फॉर्म लिखेंगे। तो यहाँ पर who came इस तरीके से ये बनाया जाएगा, who came यानी हु के बाद में कम की सेकेंड फॉर्म केम। कौन गया, यहाँ पर who did go नहीं लिखेंगे, who went लिखेंगे, हु के बाद में वर्ब की second form, who did go लिख देंगे तो गलत हो जाएगा। कौन पढ़ाएगा यानी कि फ्यूचर का सिंपल टेंस है ये, तो विल का यूज़ करेंगे, इसकी हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे, who will teach, who will teach. बस यहाँ पर do, does और डिड को नहीं लगाएंगे अगर हम पॉजिटिव सेंटेंस बना रहे हैं तब। चलिए नेक्स्ट देखें, कौन, कौन पढ़ाएगा, who will teach. अब कौन पढ़ा रहा है, कॉन्टिन्यूस टेंस है प्रेजेंट का, तो who is teaching, तो यहाँ पर हु के बाद में इज लगा है। अब यहाँ पर आपको हेल्पिंग वर्ब लगानी है, कौन पढ़ा रहा है। अगर बात हो जाएगी प्रेजेंट और पास्ट के इनडेफिनेट टेंस के, जब हम पॉजिटिव सेंटेंस बनाएंगे तो वहाँ पर आपको ध्यान रखना है। बाकी कॉन्टिन्यूस टेंस, परफेक्ट टेंस, इनमें जो भी हेल्पिंग वर्ब है वो लगा देनी है डब्ल्यू एच वर्ड के बाद। Who is teaching, कौन पढ़ा रहा है, कौन पढ़ा रहा है, रही है, ये कॉन्टिन्यूस टेंस है, है, है इसलिए प्रेजेंट का है। खाना किसने बनाया है यानी कि किसने ये काम किया है, खाना बनाने का कर दिया है, तो यहाँ पर ये परफेक्ट है प्रेजेंट का, तो who has cooked food, तो यहाँ पर हु के बाद में हेल्पिंग वर्ब लिखी गई है, जहाँ पर नहीं लिखी जाती वो मैंने बता दी है। तो खाना किसने बनाया, who has cooked food, तो हैज़ के बाद में वर्ब आ गई है जो कि थर्ड रूप में आती है, who has cooked food. Next देखें वाई, तो हु का यहाँ पर कॉन्सेप्ट आपने सीख लिया किस तरीके से आप क्वेश्चन को बनाएंगे। हु का मतलब होता है कौन, और सब्जेक्ट सामने निकल कर आता है, काम को करने वाले का हमको नहीं पता होता है और वो सामने निकल कर आता है जवाब में। वाई का मतलब होता है क्यों, जब हमको रीज़न यानी कि कारण के बारे में जानना होता है तब हम यूज़ करते हैं वाई का। अब ये इसका स्ट्रक्चर है, फॉर्मूला है वाई के बाद में। अब ये सारे, सारे जितने भी wh family words है सभी में यही जो है स्ट्रक्चर फॉलो होगा। हेल्पिंग वर्ब आ जाएगी, जो भी डब्ल्यू एच वर्ड आएगा वो तो स्टार्टिंग में लिखेंगे ही लिखेंगे, उसके तुरंत बाद आपको हेल्पिंग वर्ब लिखनी है। और जहाँ पर नहीं लिखी गई है वो हमने शुरुआत में हु वाले केस में देख लिया है, जहाँ पर वर्ब की सेकंड फॉर्म आ रही है डब्ल्यू एच वर्ड के बाद और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस आई एस लग रहा है जब हम पॉजिटिव बनाते हैं प्रेजेंट और पास्ट के इनडेफिनेट टेंस में। क्लियर हो गया होगा। अब यहाँ पर वाई के बाद में हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट और फिर मेन वर्ब यानी कि मुख्य क्रिया आएगी। तुम स्कूल क्यों जाते हो, तुम स्कूल क्यों जाते हो, तो वाई के बाद में जो भी हेल्पिंग वर्ब है, अब यहाँ पर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है तो इसकी हेल्पिंग वर्ब do या डज होती है। सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग you के साथ हम डू लगाते हैं, तो why do you go to school, do के बाद में सब्जेक्ट हो गया और फिर गो यहाँ पर मेन वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब हो गई do, you subject और गो यहाँ पर मेन वर्ब है। अदर वर्ड आपको लास्ट में ऐड कर देना और शुरू में आपको WH family word लगा देना, what, where, when जो भी आ रहा है। तुम स्कूल क्यों जाते हो, तो क्यों, क्यों गए, जाते हो नहीं, तुम स्कूल क्यों गए यानी जा चुके हो, क्यों गए। यहाँ पर जो है ये पास्ट इंडेफिनिट टेंस का सेंटेंस है, तो इसकी जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो डिड होती है, तो हमको वाई के बाद में डिड लगाना है, क्यों के लिए तो वाई आ जाएगा। रीज़न पूछ रहे हैं क्योंकि तुम स्कूल क्यों गए, why did you, did you यहाँ पर तुम स्कूल क्यों गए, why did you go to school, तो यहाँ पर did you के बाद में गो टू स्कूल लिख लें, why did you go to school. Clear है। तुम पढ़ाई क्यों कर रहे हो, तुम पढ़ाई क्यों कर रहे हो, कॉन्टिन्यूस टेंस है प्रेजेंट का, तो इज एम आर इसकी हेल्पिंग वर्ब होती है। Why are you studying, are फिर you subject, studying यहाँ पर मेन वर्ब है क्योंकि कॉन्टिन्यूस टेंस है तो स्टडी, स्टडी में I N G लग जाएगा। तुम पढ़ाई क्यों कर रहे हो, तुम स्कूल क्यों गए, why did you go to school. Clear है। अब वाई के बाद में आ जाता है वैन, यानी कि कब, जब हमको समय के बारे में पता करना होता है तो सेम स्ट्रक्चर है, वैन के बाद में हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब। तुम स्कूल कब जाते हो, टाइम के बारे में पता कर रहे हैं तो कब जाते हो यानी कि प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की डू और डज हेल्पिंग वर्ब लगाएंगे। When do you go to school, do के बाद में सब्जेक्ट आ गया, फिर मेन वर्ब। तुम स्कूल कब गए, तो when did you go to school, did आ गया यहाँ पर, ठीक है, पास्ट इंडेफिनिट टेंस की हेल्पिंग वर्ब है, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब, तो ये वाला ही स्ट्रक्चर फॉलो हो रहा है। फिर देखें तुम स्कूल कब जाओगे, तो when will you go to school, कब जाओगे, when will you go to school, तो यहाँ पर will helping verb हो गई, सिंपल फ्यूचर टेंस है इसलिए विल के बाद में you subject, फिर गो मेन वर्ब। तुम घर कब लौटे हो यानी कि घर कब आए हो, तो ये परफेक्ट टेंस है प्रेजेंट का, तो हेल्पिंग वर्ब हैज़ या हैव होगी, you subject है तो हैव होगा। When have you returned home, return यहाँ पर थर्ड फॉर्म है, ठीक है, जो भी टेंस होगा उसके अनुसार आपको मेन वर्ब का इस्तेमाल करना है। हैव आ गया, फिर सब्जेक्ट, फिर रिटर्न, यहाँ पर मेन वर्ब आ गई है जो कि थर्ड रूप में है। यहाँ पर वैन हो गया, वैन का मतलब कब, जब आपको समय के बारे में पता करना होता है। स्ट्रक्चर यहाँ पर मैंने आपको बता दिया है, तो इसी के आधार पर हिंदी के वाक्यों को आप इजीली English में बना पाएंगे, प्रश्न पूछ पाएंगे, लिख पाएंगे। फिर देखिए what, what का मतलब क्या, इन्फॉर्मेशन, कोई जानकारी लेनी होती है। तुम क्या लिखते हो, इन्फॉर्मेशन ले रहे हैं, कोई लिख रहा है तो तुम क्या लिखते हो, what do you write. What के बाद में यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब। तुम क्या लिखते हो, तुमने क्या लिखा, यानी कि सिंपल पास्ट टेंस, तो did helping verb है। What did, did helping verb, you यानी कि तुमने, राइट मतलब लिखना, तो लिखा।
What D what did you write, तो did helping verb, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब। तुम क्या लिखोगे, फ्यूचर, तो what will you write, will यहाँ पर आ गई है हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब। तुम क्या लिख रहे हो, कॉन्टिन्यूस टेंस प्रेजेंट का, तो what are you writing, are यहाँ पर विल, ठीक है, यहाँ पर आ गया डिड और यहाँ पर डू, यानी कि what what के बाद में जो भी हेल्पिंग वर्ब है वो आ गई है, फिर सब्जेक्ट आया और फिर मेन वर्ब आई है, ये आपको ध्यान रखना है। तुम क्या लिख चुके हो, परफेक्ट टेंस है प्रेजेंट का, what have you written, यहाँ पर हैव जो है हेल्पिंग वर्ब है क्योंकि परफेक्ट टेंस है प्रेजेंट का, फिर you subject है, रिटर्न यहाँ पर थर्ड फॉर्म है, परफेक्ट टेंस है प्रेजेंट का तो थर्ड फॉर्म का यूज होता है हैज have के साथ में। तो इस तरीके से प्रैक्टिस करनी है सारे WH words की, जितनी प्रैक्टिस करेंगे तभी आपको जो सेंटेंसेस है वो बनाने आएंगे। वेयर आ गया है, वेयर का मतलब कहाँ, जब हमको प्लेस के बारे में जानना होता है। तुम कहाँ जाते हो, तो सेम वेयर लिख देना है, फिर हेल्पिंग वर्ब, सभी में टेंसेस के अनुसार हेल्पिंग वर्ब लगी, कहीं पर do did लगा है, कहीं पर विल, कहीं पर आर लगा है, कहीं पर हैव लगा है। क्यों लगा है, टेंसेस के अनुसार ये सब लगा है, और उसके तुरंत बाद सब्जेक्ट और फिर मेन वर्ब जो भी टेंस है उसके अनुसार, ठीक है। फिर देखें तुम कहाँ जाते हो, वेयर do you go, तुम कहाँ गए, where did you go, did आया क्योंकि सिंपल पास्ट टेंस है। तुम कहाँ जाओगे, सिंपल फ्यूचर है तो वेयर will you go. तुम कहाँ जा रहे हो, where are you going, continuous tense है प्रेजेंट का। तुम कहाँ गए हो, परफेक्ट टेंस है प्रेजेंट का, where have you gone, where have you gone. तो इस तरीके से आपको वेयर को लेकर बहुत सारे वाक्य बना लेने और प्रैक्टिस कर लेनी है। How, how का मतलब होता है कैसे, हाउ यानी कि कैसे। जब हमको मैनर यानी कि कोई किसी काम को कैसे करता है वो तरीका जानना होता है, तब हम हाउ का यूज़ करते हैं, कैसे। जैसे कि तुम कैसे पढ़ाई करते हो, किस तरीके से, किस तरह से तुम पढ़ाई करते हो, तो how do you study, how do you study. यहाँ पर डू आ गया है, ठीक है, और यहाँ पर डिड और यहाँ पर डिड, यानी टेंसेस के अनुसार हेल्पिंग वर्ब लिखनी है हाउ के बाद में। तुमने कैसे पढ़ाई की, तो how did you study, यानी कि पास्ट इंडेफिनिट टेंस है। तुमने कंप्यूटर कैसे चलाया, चलाने का क्या तरीका था, तो वो तरीका पूछ रहे हैं, तो how did you operate the computer, how did you operate the computer. How का मतलब कैसे, हुज का मतलब किसका, हुज का मतलब किसका। इसके बाद में थिंग या पर्सन को आपको ऐड करना, कोई चीज़ या कोई व्यक्ति हो सकता है, जैसे कि whose daughter, whose mobile, whose dog, इस तरीके से। और फिर इसके बाद में आपको जो भी हेल्पिंग वर्ब है वो लिखनी है, एज it is structure लिखना है, जो भी, अ, सेंटेंस डिमांड कर रहा है। वह किसकी बेटी है, हुज डॉटर is she, यानी कि वह, वह मोबाइल किसका है, हुज मोबाइल is that. बाहर किसका कुत्ता भौंक रहा है, कॉन्टिन्यूस टेंस है तो is barking outside, whose dog is barking outside. तो वर्ब में I N G भौंकना यानी बार्किंग हो गया है, ठीक है, काम कर रहा है, तो कॉन्टिन्यूस टेंस है।
हुज का मतलब किसका। फिर देखिए विच आ जाता है, विच का मतलब कौन सा, यहाँ पर भी कौन सा के बाद में ऑब्जेक्ट लिखना है। Which school, which colour, which one, which phone, which car, which subject और उसके बाद में जो भी हेल्पिंग वर्ब है। Which school मतलब कौन सा स्कूल, कौन सा रंग, कौन सा वाला, कौन सा फ़ोन, कौन सी कार, कौन सा विषय, इस तरीके से हम विच का यूज़ करेंगे। चॉइस के लिए भी, चुनाव के लिए भी विच का यूज़ किया जाता है। ऑप्शंस चॉइस होती है आपके सामने। तब आप कौन से स्कूल में पढ़ते हो, in which school do you study, यहाँ पर which school आ गया है, ठीक है। इसके बाद में do helping verb आ गई है, फिर सब्जेक्ट और फिर मेन वर्ब। आप कौन से स्कूल में पढ़ रहे हो, continuous tense, in which school are you studying, present का कॉन्टिन्यूस टेंस है तो यहाँ पर in which school are you studying. आप, आपने कौन से स्कूल में पढ़ाई की, पढ़ाई की यानी कि did helping verb लगी क्योंकि ये पास्ट का इंडेफिनिट टेंस है। In which school did you study, in which school did you study. तो यहाँ पर इस तरीके से विच को लेकर आप जो सेंटेंसेस है, इंटेरोगेटिव सेंटेंसेस है वो बना लेंगे। उसके बाद में विच का हिंदी में मतलब कौन सा और उसके तुरंत बाद में ऑब्जेक्ट रखना है जिसकी भी बात हो रही है। अब हुम आ गया, किसे, किसको या किसकी, यहाँ पर किसकी आ जाएगा। हुम किसे, किसको या किसकी, यानी कि यहाँ पर भी हमारे सामने कोई पर्सन निकल कर ही आएगा। जैसे कि तुमने किसकी मदद, तुम किसकी मदद करते हो, मतलब कि ये जो तुम है, ये जो सब्जेक्ट है यू, ये किसी की मदद करता है, तो जिसकी मदद की ना वो पर्सन सामने निकल कर आएगा। यहाँ पर भी पर्सन जो है सामने निकल कर आता है आंसर में, जवाब में। हुम do you help यानी कि तुमने किसकी, तुम किसकी मदद करते हो, हुम do you help और तुमने किसकी मदद की। ये तो प्रेजेंट का इंडेफिनेट था, ये पास्ट का इंडेफिनेट है, इसलिए यहाँ पर did helping verb आ गई, यहाँ पर did do आ गई हेल्पिंग वर्ब क्योंकि ये प्रेजेंट का इंडेफिनेट टेंस था। तुमने किसकी मदद की, whom did you help, whom did you help. तुम किस, तुम किससे पूछ रहे हो, यानी कि कॉन्टिन्यूस टेंस प्रेजेंट का, whom are you asking, are आ गई यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब, फिर सब्जेक्ट, फिर मेन वर्ब। तो इस तरीके से यानी कि काम करने वाला तो सामने है, लेकिन जिसके लिए उसने काम किया वो पर्सन, वो ऑब्जेक्ट सामने नहीं है, तो उसकी वो सामने निकल कर आएगा। इसमें भी पर्सन जो है वो सामने निकल कर आएगा जवाब में। तो तुमने, तुम किसकी मदद करते हो, तुमने किसकी मदद की, तुम किससे पूछ रहे हो, ठीक है। इस तरीके से आप ये प्रश्न बना लेंगे, क्वेश्चंस हुम को लेकर, किसे, किसको या किसकी। फिर है how many या how much. अब यहाँ पर कितना, कितनी या कितने के सेंस में इनका यूज़ किया जाता है। हिंदी में मतलब होता है कितना, कितनी या किन, कितने। जब क्वांटिटी की बात की जाती है, यहाँ पर मैनी में तो जिसको हम गिन सकते हैं वो चीज़ें हमारे सामने आएगी, और मच यानी how much में जिनको हम गिन नहीं सकते। जैसे कि पूल में कितना पानी है, how much water is in the pool, how much water. अब वाटर को हम क्या कर सकते हैं, गिन सकते हैं? नहीं, तो मच लिखा है।
आपके पर्स में कितने पैसे हैं, पैसे को हम नहीं गिन सकते, तो how much money is in your wallet, how much money. यहाँ पर मनी जो है अनकाउंटेबल नाउन में आता है। तुम्हारी कक्षा में कितने विद्यार्थी हैं, विद्यार्थी स्टूडेंट्स हैं, इनको आप गिन सकते हैं, तो मैनी का यूज़ होगा, how many students are in your class. फिर यहाँ पर जो भी how much water, यहाँ पर how much money, how many students, इसके बाद में आपको जो भी हेल्पिंग वर्ब आ रही है टेंसेस को ध्यान में रखकर लिख देनी है। फिर यहाँ पर है आपके कितने भाई बहन हैं, तो भाई बहन को भी गिन सकते हैं, तो how many siblings do you have. तो होने के सेंस में यहाँ पर हैव का यूज़ हुआ है, डू यहाँ पर हेल्पिंग वर्ब है। चलिए नेक्स्ट है how far. How far का मतलब कितनी दूर। जब हमको दूरी यानी डिस्टेंस की बात करनी हो तो वहाँ पर कितनी दूर के सेंस में how far को लेकर आप प्रश्न पूछ सकते हैं, बना सकते हैं। तुम्हारा स्कूल कितनी दूर है, तुम्हारा कॉलेज कितनी दूर है, तुम्हारा घर कितनी दूर है, तुम्हारा ऑफिस कितनी दूर है, इस तरीके से। तो तुम्हारा स्कूल कितनी दूर है, how far is your school, तुम्हारा घर कितनी दूर है, how far is your house. तो इस तरीके से ये सारे wh family words यहाँ पर कंप्लीट हो जाते हैं। इनकी हेल्प से आप काफ़ी सारे प्रश्न बना सकते हैं, पूछ सकते हैं और बोल सकते हैं। तो आज की क्लास में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में।